सुदीप्तो सेन द्वारा निर्मित the Kerala story Uttar Pradesh के कानपुर में भी रिलीज हो चुकी है, जिसको लेकर लोगों में उत्साह। आप ये देखेंगे कानपुर का एक सिनेमा हॉल है जो कि वर्तमान समय में पूरा खचाखच कह सकते हैं कि भरा हुआ था। यहाँ पर जो कुछ लोग हैं जो पहले विवादों में स्टोरी रही, विवादों के बाद में जो लोगों का उत्साह दिखा वो वाकई में हैरान करने वाला है। जो पब्लिक है वो पहले तो मानती रही कि शायद कुछ विवाद में घिरी हुई फिल्म है, लेकिन जब मैंने बात की, बात करने की कोशिश की तो लगा कि वाकई में ये फिल्म लोगों के लिए कुछ ना कुछ प्रेरणा स्रोत है। कुछ लोग हैं, उनसे जानेंगे कि आखिरकार ये मूवी कैसी थी। मैम, कौन सी मूवी देखी और कैसी लगी आपको?
The Kerala story देख के सच में डर लगे कि हमारे देश में क्या चल रहा है। रोना आ जैसे।
क्या नाम क्या है आपका? क्या लगता है कि जिस तरीके
प्रियंका जैन।
नहीं, आप मतलब कुछ मायूस हो गई ऐसा स्टोरी में क्या लगा देखने को?
ऐसा दर्द लड़कियों के लिए क्यों है? गवर्नमेंट को कुछ तो सोचना चाहिए कि लड़की अगर हॉस्टल में पढ़ने जा रही तो कहीं सेफ क्यों नहीं है?
तो आप क्या संदेश देना चाहेंगे और लड़कियों को?
कि मत जाओ, मत करो ऐसी पढ़ाई, लेकिन पहले अपना आप को देखो, अपने घर को देखो, फिर उसके बाद कहीं जाना पढ़ने ऐसी जगह जहाँ पे किसी मॉडर्न लड़की के साथ में अपने आप को गलत कर रहोगी।
क्या नाम आपका? क्या नाम है? मैम, आपने पिक्चर देखी, पिक्चर में क्या लगा आपको देखने पर?
जी, मेरा नाम शिप्रा सोनकर है। मैंने ये मूवी देखी तो मुझे ये लगा कि हमारे देश की लड़कियों के साथ-साथ हमारे देश के लड़के भी सुरक्षित नहीं हैं, क्योंकि जिस तरह से लड़कियों का ब्रेन वॉश करके उन्हें मुस्लिम धर्म के लिए प्रोत्साहित किया गया, उसी तरह हमारे देश के कई लड़कों को भी ब्रेन वॉश करके मुस्लिम धर्म के प्रति प्रोत्साहित किया जा रहा है। ये हमारी युवा पीढ़ी के लिए बहुत ही एक दर्दनाक घटना है। तो हमें ये लगता है कि हमारे देश की गवर्नमेंट को इस मुद्दे पर भी ध्यान देना चाहिए।
तो कुल मिलाकर अगर हम मोटी मोटी भाषा में बात करें तो जो लोग हैं वाकई में मायूस हैं, क्योंकि ये दिल को छूने वाली स्टोरी है। और भी कुछ लोग हैं, उनसे समझेंगे कि क्या देखने में लगा। मैम, आपका क्या नाम है? स्टोरी आपने देखी, आपको क्या महसूस हुआ, क्या लगता है आपको?
हमें ये लगा कि हमारे देश में लड़कियाँ सुरक्षित नहीं हैं। बस।
क्या कहना चाहेंगे आप और लड़कियों को जो नहीं आई देखने, जो लोग रह गए देखने से?
मुसलमानों से दूर रहो, उनसे बिल्कुल दूरी बना के रखो, चाहे लड़के हो चाहे लड़कियाँ, बहुत ही खराब है वो, उनको तो हमारे देश से बिल्कुल हट जाना चाहिए। हिंदुस्तान में सिर्फ हिंदू होने चाहिए। और मोदी से अपील है ये कि वाकई में ये जो ये इनको बरखा इनको सब किया जा रहा है, बरगलाया जाए, वो सब बिल्कुल बंद होना चाहिए।
लेकिन आज के समाज में कल्चर बढ़ गया, लोग बाहर पढ़ाई करने जाते हैं, लोग सब घुल मिल के रहते हैं, कहते हैं सबके साथ रहिए, सब रहिए।
नहीं, नहीं, ये
पढ़ाई करो लेकिन अपनी कौम में करो ना, हम हिंदू हैं, हिंदू में रहो ना, क्यों मुसलमानों में जा रहे हो? बहुत ही गंदी कौम है वो, इसलिए उसे बिल्कुल दूरी बना के रखना चाहिए।
ये आपको पिक्चर क्या संदेश देती है आपको?
वो कभी अपने नहीं हो सकते हैं, वो कभी अपने हो नहीं सकते हैं।
पिक्चर ये संदेश
हाँ।
कि फ्यूचर में अगर हमें अपने जो लड़की ने बोला इसमें कि पेरेंट्स की गलती है, आपने हमें अपने कल्चर, अपनी संस्कृत, हमें अपने अपने धर्म के बारे में क्यों नहीं बताया जिस तरह से मुसलमानों में बताया गया। तो सबसे पहले तो हम पेरेंट्स को ये संदेश देना चाहेंगे कि अपने बच्चों को अपने कल्चर और अपने धर्म के बारे में कूट के उनके जैसे मुसलमानों में भरा जाता है वैसे उनके जहन में भरें कि मेरा कल्चर ये है, इसको डाइवर्ट करने के लिए धर्म ब्रह्मा भी उतर के आ जाए ऊपर से तो उन पे भी डाउट कर लेना चाहिए कि ये गलत है।
साथ देना चाहिए लड़कियों का, हर कदम पे बच्चों को बताना चाहिए क्या सही क्या गलत।
तो कुल मिलाकर के मिली जुली प्रतिक्रिया में देखें तो चुनाव 2024 के पहले रिलीज हुई the Kerala story वो वाकई वाकई में दर्शकों को लुभाने वाली समझ में आ रही है, क्योंकि जो लोग दर्शक हैं वो अपनी भाषा में बताने की और समझने की पूरी कोशिश कर रहे हैं। कुछ और महिलाएं, मत क्या नाम है आपका और क्या आपने स्टोरी में देखा?
जी, मैंने देखा कि ये बहुत मूवी हमें सिखाती है कि कैसे हमें अपने को प्रोटेक्ट करना चाहिए और लड़कियों को सेल्फ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, किसी के बहकावे में दबाव में नहीं आना चाहिए। That's it.
तो आप क्या संदेश देना चाहेंगे लोगों को जो लोग देखने नहीं आए मूवी?
कि उनको ये देखकर सीखना चाहिए कि हमें ऐसे कैसे अपने को सुरक्षित और महफूज रख सकें। ओके।
तो अगर हम बात करें तो वाकई में जो मैंने पहले भी बताया कि संदेश देने वाली है मूवी है, लेकिन क्या संदेश देगी चुनाव के पहले का ये मुद्दा the Kerala story Modi ji को लुभाती है या एक चुनावी प्रकरण के पहले का ये चुनावी मुद्दा है। कुछ लोग हैं जिन्होंने संगठन में काम करने के बाद ये बात को समझा कि लोग खुद भी देखें और लोगों को भी दिखाएं। सर, आपका क्या नाम है? आप मूवी को देख भी रहे थे और मूवी को दिखाने की प्रेरणा भी दे रहे थे, ये मैंने अभी देखा। तो क्या नाम है आपका, क्या कहना चाहेंगे?
मेरा नाम शिव भगवान गोस्वामी है, एडवोकेट हूँ। मैं सिर्फ इतना कहना चाहता हूँ कि वर्तमान परिस्थितियों में हम लोग पाश्चात्य सभ्यता की तरफ जैसे चकाचौंध में बढ़ रहे हैं, उससे निकलते हुए हमें अपने प्राचीन जो संस्कृति है, जो धर्म का प्रचार प्रचार पहले होता था, हमें अपने उसे वैदिक नीतियों के आधार पर जीना होगा। और सबसे अहम बात यह है, मैं कहना चाहूँगा भारत के जो भी परिवार हैं, ये मेरा निवेदन है कि आप अपने बच्चों को, चाहे वो पुत्री हो चाहे पुत्र हो, सभी को अपने धर्म के बारे में जानकारी अपने परिवार में देना चाहिए। मोबाइल से हट करके हमें उनके साथ समय देना चाहिए और उनके विषय में बताना चाहिए कि हमारी धर्म क्या है, हमारी संस्कृति क्या है। हमें अपने रामायण और महाभारत और ग्रंथों के बारे में जानकारी देनी चाहिए, जो बहुत कम हो रहा है। जो हम अभिभावक लोग गलती कर रहे हैं, वो गलतियां आगे से न करें, ये एक संदेश है इस फिल्म के माध्यम से।
ये संदेश इस फिल्म के माध्यम से हिंदू मुस्लिम करना नहीं है, ये संदेश है, इस फिल्म का माध्यम ये है बनना है कि हमें अपनी धर्म की, अपनी संस्कृति की रक्षा अगर हम नहीं किए तो आगे हमारे परिवार की बहू बोटी बेटियां कहीं भी किसी स्थिति में जा सकती हैं। और ये जब ब्रेन वॉश नहीं होगा, जब हमारी धर्म और संस्कृति की हमें अपनी जानकारी होगी तो कोई हमारा ब्रेन वॉश नहीं कर सकता। अनभिज्ञता की दृष्टिकोण को ध्यान में रखते हुए हम ये कहेंगे कि जब जानकारी नहीं होती तभी मेरा ब्रेन वॉश होता है। अधगल गगरी छलकत जाए, आधा ज्ञान नहीं, हमें अपने पूरे ज्ञान को अर्जित करना पड़ेगा, अपने धर्म को समझना पड़ेगा, अपने हिंदू धर्म को समझना पड़ेगा। इसीलिए
वाकई में अधगर गदगी छलकत जाए जो बात बताई है, वाकई में क्या 2024 के चुनाव में साबित होगी, या ये जो स्टोरी है द केरल वाकई में लोगों के घर कर गई, क्योंकि जो दर्शक थे उनके आंखों में नमी यानी कि आंसू तक देखने को मिले हैं। अब आने वाले समय में क्या होगा इसको देखना बाकी रहेगा। कानपुर से दुर्गेश मिश्रा के साथ सहयोगी अर्पित द्विवेदी।